झज्जर पुलिस की नारकोटिक सैल ने बादली के पास के एम पी पर नशे की एक बड़ी खेप बरामद की है। मामले की जानकारी देते हुए डी एस पी अरविंद कुमार ने बताया कि उनकी नारकोटिक सेल को एक गुप्त सूचना मिली थी कि नशे की एक बड़ी खेप दो गाड़ियों में भरकर उड़ीसा से लाई जा रही है और वह के एम पी से होकर रोहतक ले जाई जा रही है। इसी सूचना के आधार पर पुलिस की नारकोटिक सेल हरकत में आई और एक टीम बनाकर बादली फ्लाईओवर के पास के एम पी पर नाका लगा दिया गया। तो वहीं चेकिंग के दौरान पुलिस ने दो गाड़ियों को रुकवाकर जब गाड़ी की तलाशी ली तो उनमें प्लास्टिक के कट्टों में गांजा भरा हुआ मिला, जिसकी कीमत लाखों में बताई जा रही है। डी एस पी ने बताया कि मौके से आठ लोगों को काबू किया गया है। इन सभी को अदालत में पेश कर रिमांड पर लिया जाएगा ताकि गिरोह में कौन कौन लोग शामिल हैं उन सभी का पता लगाया जा सके और उनकी गिरफ्तारी की जा सके।
कल शाम को हमारा एंटी नारकोटिक स्टाफ झज्जर को इन्फॉर्मेशन मिली थी कि उड़ीसा से दो गाड़ियों में नशीला पदार्थ लेके कुछ लोग के एम पी से होते हुए रोहतक जाएंगे। इस रिगार्डिंग उन्होंने बादली के पास के एम पी के ऊपर नाका लगाया। नाका लगाने के बाद उन्होंने दो गाड़ियों को राउंड अप किया, एक स्कॉर्पियो और दूसरी आई ट्वेंटी गाड़ी थी। दोनों गाड़ियों की तलाशी लेने पे उनको टोटल एक सौ पाँच किलो पाँच सौ ग्राम जो गांजा पत्ती थी उसमें से बरामद हुई। कुल गिरफ्तार किए गए आठ आदमियों में से दो महिलाएं थीं। दोनों महिलाएं आपस में माँ और बेटी थीं। इनको जो एक्यूज्ड एक शील्ड की तरह, ढाल की तरह इस्तेमाल करते थे, जिससे पुलिस को या किसी को उनके ऊपर शक ना हो। जो छह पुरुष हमने गिरफ्तार किए हैं उनमें से तीन लोग, एक मंजीत है वासी गिरावड़ लाखन माजरा, दूसरा रवि वासी खानपुर गुहाना और तीसरा कुलदीप गिरावड़ लाखन माजरा। ये तीनों रोहतक और सोनीपत सेशन कोर्ट से उम्र कैद की सजा काट रहे हैं। मंजीत इनमें से एक बर्खास्त बर्खास्त पुलिस कर्मचारी है जो कि दो हज़ार दो में बतौर सिपाही हरियाणा पुलिस में भर्ती हुआ था और मुकदमे में उम्र कैद की सज़ा होने के बाद दो हज़ार पंद्रह में उसको नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया था। अभी हमने जिनको आठ लोगों को अरेस्ट किया है, इनमें से कुछ का हम पुलिस का रिमांड लेंगे और जहां से ये लोग इसमें जो सप्लाई लेके आए थे और जहां इन्होंने आगे इसकी डिलीवरी करनी थी, उन सबको भी हम अरेस्ट करेंगे।
आपको बता दें, पिछले कुछ समय से पुलिस लगातार ऐसे लोगों पर नजरें बनाए हुए है। पुलिस की सतर्कता से लगता है कि नशा तस्करों पर जल्द ही शिकंजा कसा जा सकेगा। झज्जर से जगदीप राजियान, Satya Khabar.
आप देख रहे हैं Satya Khabar, सत्य, सटीक, बेबाक।